आज हम लोग कुछ घरेलू निसके पर बात करेंगे कि प्राया कोक्रोज की समस्या आम होती है हर घर की तो आज कुछ दवाई कोक्रोज के लिए हम बनाने जा रहे हैं जिसमें मैंने ये 100-500 ग्राम के करीब ये कोक्रोज बोरिक पॉडर लिया है और थोड़ा सा दोद लेना है आपको ये चीनी पॉडर है इसे आपको मिक्सी में पीस लेना है और इसमें मिक्स करके अभी हम बनाएंगे तो चलिए बनाना शुरू करते हैं मैंने 50 ग्राम के करीब चीनी को मिक्सी में पीस लिया है ये देखे मैंने चीनी को इस पॉडर में मिक्स कर लिया है बहुत अच्छे सी मिक्स हो गया है अब इसमें चलिए हम दूद मिलाते हैं तोड़ा तोड़ा करके दूद मिलाना है बहुत दूद एक बार में नहीं मिलाना है इसके खूली बनेगी, छोटी छोटी सी खूली बनेगी ये देखे, मेरा पेस्ट बहुत बढ़िया बनकर त्यार हो गया है अब हम इसकी छोटी छोटी घूली बनाएंगे इसमें इस दूर्द की मातरा आप अपने पॉडर की इसाब से कम और जादा कर सकते है मैंने बोरीक एसीड इस कंपनी का लिया है ये देखिए इस कंपनी का बोरीक एसीड बहुत ही अच्छा होता है जो कौकरोज की दवाई बनाने के काम में आता है और अब मैं इस प्रे पर एक पॉलितिन लगा ली हूँ ताकि जब वो गोली सुख जाए तो उखाडने में सुखाना है जब तक कड़ा ना हो जाए तब तक अंदर ना लाएं और जब सुख जाए तो अपने घरों में जगा जगा पे जहां आपको लगता है कि कौकरोज आते हैं तो आप उसे वहां रख दे आ कि यह देखिए मैंने इतना गोली बना लिया है गोली बना लिए समय आ अब इसे धूप में सुखाना है और उसके बाद यह दवा घर में रखनी के लिए तैयार हो जाएगा इसे तब तक धूप में रखें जब तक यह गोली सुकर कड़ाना हो जाए आप ऐसे छो करके देख लें तब वह रेडी हो जाए मेरा यह वीडियो आप लोगों को आया है तो कमेंट करें सब्सक्राइब करें और शेयर करें धन्यवाद